नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम कुछ नया करने जा रहे हैं। हम बनाने वाले हैं एक ऐसे हेल्थ रिलेटेड वीडियोस की सीरीज जिसके थ्रू आपको अब हेल्थ रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहेगा। ना तो किसी डॉक्टर पर डिपेंड होने की जरूरत पड़ेगी, ना किसी हॉस्पिटल से पूछने की जरूरत पड़ेगी। आपके जितने भी कॉमन डाउट्स है हेल्थ रिलेटेड, एक ही सीरीज के माध्यम से उन सभी डाउट्स को क्लियर किया जाएगा। फिर चाहे वो डॉक्टर की पर्ची पढ़ना हो या किसी दवाई का इफेक्ट समझना हो या और कोई हॉस्पिटल रिलेटेड सारी प्रॉब्लम्स, इस सीरीज के माध्यम से मैं आपको पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए इस सीरीज के एक एक वीडियोस को। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक को जो हम सभी की प्रॉब्लम है। जब भी हम हॉस्पिटल विजिट करने जाते हैं तो हमारी अपनी पर्सनल हेल्थ प्रॉब्लम के साथ साथ में एक समस्या और आती है और वो समस्या है डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन। जब भी डॉक्टर साहब हमें दवाई लिख के देते हैं तो उसकी जो हैंड राइटिंग है वो कुछ इस प्रकार की होती है, हमें कुछ समझ में नहीं आता कि उन्होंने आखिर लिखा क्या है। आखिर इतने क्वालिफाइड डॉक्टर्स इस प्रकार की हैंडराइटिंग लिखते ही क्यों हैं। चलिए कोई बात नहीं, अगर लिखते हैं तो क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे हम इस हैंडराइटिंग को समझ सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो के बाद अब आपको किसी भी डॉक्टर की खराब हैंडराइटिंग पढ़ने के अंदर जो कुछ मेन मेन जिसमें चीज़ें लिखी हुई है आपको दिक्कत नहीं आएगी। उससे रिलेटेड सारे जितने भी कीवर्ड्स हैं, जो सिंबल्स हैं, वो आपको अब समझ में आएंगे। इस वीडियो को प्लीज़ पूरा देखें और अच्छे से समझें कि ये पूरा जो पर्चा है आखिर इसमें लिखा क्या होता है। चलिए शुरुआत करते हैं और समझते हैं किसी भी डॉक्टर की जो पर्ची है उसके कुछ पार्ट्स होते हैं। जो हम बात करते हैं पार्ट्स ऑफ प्रिस्क्रिप्शन की, 2 मिनट में हम समझते हैं फटाफट। जो पहले का ऊपर का जो हिस्सा होता है इसमें लिखा होता है मरीज का पूरा ब्यौरा कि क्या नाम है, पता है, कहाँ के रहने वाले हैं, उम्र क्या है। तो ये बेसिक जो जानकारी है इसको हम लोग बोलते हैं पर्सनल डिटेल ऑफ पेशेंट, जो ऊपर लिखी हुई होती है। ये हिस्सा इससे रिलेटेड होता है। तो दूसरा जो हिस्सा होता है यहाँ पर जो अक्सर डॉक्टर लिखते हैं वो होता है सुपरस्क्रिप्शन। ये जो हिस्सा होता है यहाँ पर अक्सर मरीज की डिटेल लिखी जाती है कि उसका बीपी क्या है या उसकी हिस्ट्री क्या है, उसके क्लिनिकल सिम्टम्स क्या है, पुरानी जो जितनी भी चीज़ें हैं वो यहाँ पर जाती है, इसको बोलते हैं सुपरस्क्रिप्शन। तीसरा जो हिस्सा है हमारे पास वो है वो इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन का मतलब होता है कि अब जितनी भी जो जांच के बाद जो दवाइयाँ लिखी गई है उसको यहाँ पर लिखा जाता है और जो दवाइयाँ दी जा रही है उसके बाद उसको कैसे फॉलो करना है, किस मात्रा में लेना है। जो चौथा हिस्सा है वो है सब्सक्रिप्शंस। इससे थ्रू हमें ये पता लगता है कि डॉक्टर को जो दवाइयाँ हमें दी है वो कब कब कितने लंबे समय तक हमें लेनी है। और लास्ट वाला जो पार्ट है उसको सिग्नेचुरा कहते हैं, जो लास्ट में ये हमें बताएगा कि इसके अंदर और कौन से फर्दर इंस्ट्रक्शंस हैं कि इस दवाई को जो एक फार्मासिस्ट के लिए निर्देश होते हैं वो हमें यहाँ होते हैं। अब एक एक पार्ट को हम समझते हैं कि ये कैसे कैसे वर्क करता है। जो पहला हमारा जो पार्ट है जो आपने देखा वो है सुपरस्क्रिप्शन। ये इसमें जो पहला चीज आती है वो आती है rx।
अक्सर आपने देखा होगा कि डॉक्टर लिखते हैं RX। दोस्तों RX जो है एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है आप लीजिए, यानी कि कोई चीज प्रेस्क्राइब करने के लिए डॉक्टर RX लिखते हैं और उसके बाद अपना प्रिस्क्रिप्शन लिखते हैं। तो ये एक लैटिन वर्ड है, इसका मतलब प्रिस्क्रिप्शन से होता है। दूसरा लिखा होता है CO। जब भी प्रिस्क्रिप्शन में यहां पर ऊपर की तरफ सुपरस्क्रिप्शन में लिखा हो CO, इसका मतलब होता है कंप्लेंट्स ऑफ। आप वहां पे बुखार के साथ गए, खांसी के साथ गए, आपको जुकाम हो रहा है, जो कुछ भी आपको हो रहा है, तो डॉक्टर CO के बाद जो चीज लिखता है उसे हम कंप्लेंट्स ऑफ कहते हैं। नेक्स्ट है HO। HO का मतलब होता है हिस्ट्री ऑफ। आपसे पुरानी आपकी हिस्ट्री पूछी, आपको पहले जुकाम कब कब था, आपको बुखार कब कब आया था, क्या पहले कभी ये सब चीज़ें हुई है, परिवार में कोई दिक्कत हुई है, तो जो भी हिस्ट्री है आपकी यहाँ पर HO के बाद में लिखी जाती है। नेक्स्ट है OE, इसमें मतलब है ऑन एग्जामिनेशन। आपका क्लिनिकल चेकअप किया गया, पूरा सब कुछ देखा गया, आपका हाइट वेट सब कुछ देखा गया और डॉक्टर ने जो महसूस किया है उसके बाद वो HOE कर इसमें OE के बाद लिखते हैं। नेक्स्ट आता है TX, इसका मतलब होता है ट्रीटमेंट। अब ट्रीटमेंट क्या किया जाना चाहिए, जो आपका प्रीवियस ट्रीटमेंट है तो लिखा जाएगा इसके अंदर जो प्रीवियस TX, और अभी जो ट्रीटमेंट लिखा जाएगा उसके लिए हम लोग TX लिखते हैं। DX का मतलब होता है डायग्नोसिस। डॉक्टर बड़ा D बना के छोटा सा X लिख देते हैं, इसका मतलब होता है डायग्नोसिस यानी निदान। आपको क्या जो कुछ भी उन्होंने आइडेंटिफाई किया उस बीमारी को जो लिखा है उस DX के बाद वो जो अक्सर लिखते हैं वो बीमारी को वो DX से लिखते हैं, या अक्सर वो इस साइन को भी बनाते हैं, इसका मतलब भी डायग्नोसिस भी होता है। नेक्स्ट जो है वो यहाँ पर SS है। जब भी S/S लिखा जाएगा इसका मतलब होगा साइंस एंड सिम्टम्स। जो भी लक्षण आपको बीमारी के दिख रहे हैं, आपको नाक बह रहा है, आपको जुकाम हो रहा है, आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, जितनी भी चीज़ें लिखी जाएगी वो S/S के बाद लिखी जाएगी। नेक्स्ट जो होगा T। T का मतलब अगर सिंपल T लिखा हुआ है तो इसका मतलब होता है टेम्परेचर। अक्सर हम टेम्परेचर जो देखने के बाद T के बाद इसकी वैल्यू लिखते हैं। PR का मतलब होता है पल्स रेट। आपकी जो नाड़ी है उसको देखेंगे और चेक करेंगे कि आपकी पल्स किस हिसाब से चल रही है, आपका हृदय किस गति से धड़क रहा है। RR का मतलब होता है रेस्पिरेशन रेट, किस गति से आपका श्वसन चल रहा है, आपकी सांस चल रही है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो सुपरस्क्रिप्शन में आती है। और लास्ट में आती है HR, heart rate, आपका जो हृदय है वो किस गति से धड़क रहा है। तो ये जितने भी चीज़ें हमने देखी है नॉर्मली इससे और भी चीज़ें हो सकती है, लेकिन मोस्ट कॉमन जो चीज़ें यूज़ की जाती है वो सुपरस्क्रिप्शन में ये यूज़ की जाती है। इसके बाद जो हमारा जो पार्ट आता है वो आता है इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन का मेन पार्ट होता है जब एक बार सारी चीज़ें देखने के बाद अब डॉक्टर जो है दवाई लिखते हैं। अब दवाई लिखने में जो चीज़ें कुछ कॉमन टर्म्स होती है वो हम एक एक करके समझते हैं। एक आता है दवाई लिखने के बाद लिखा जाता है BD। BD का जो अर्थ होता है वो होता है 2 टाइम्स अ डे, दिन में 2 बार। कोई भी दवाई अगर BD है यानी दिन में 2 बार लेनी है। फिर आता है OD। OD का मतलब होता है वंस इन अ डे, किसी भी दवाई के आगे अगर OD लिखा है तो उसको दिन में 1 बार लेना है। TDS का मतलब होता है दिन में 3 बार, 3 टाइम्स अ डे।
दिन में 3 बार। उसके बाद QD, यदि किसी भी दवाई इंजेक्शन के बाद लिखा रहता है QD, इसका मतलब है प्रतिदिन, एवरी डे, रोज हमें लेना है। QID अगर लिखा है तो इसका मतलब है 4 टाइम्स अ डे, दिन में 4 बार लेना है। तबीयत बहुत खराब हो सकती है, बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी होती है जो दिन में 4 बार रिकमेंड की जाती है। HS का मतलब होता है बिफोर स्लीप, सोने से पहले। अक्सर दवाइयों के सामने आप जो बुजुर्ग लोग हैं उनकी बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी होती है जिनके आगे HS लिखा होता है, इसका मतलब होता है before sleep. BBF before breakfast, जी हाँ, अगर आप नाश्ते से पहले किसी दवाई को लेना है तो उसे बिफोर ब्रेकफास्ट हम लोग कहते हैं। PC का मतलब होता है आफ्टर मील, खाना खाने के बाद जो दवाइयाँ ली जाती है उसके बाद हम PC लिखते हैं। और AC का मतलब होता है इसके अंदर बिफोर मील, खाना खाने से पहले जितनी भी दवाइयाँ ली जाती है उनके आगे इस प्रकार के कोड लिखे होते हैं। इन सभी कोड के माध्यम से आप अब डिकोड कर सकते हैं कि आपकी दवाई किस टाइप की है। तो इसके माध्यम से अब हमको ये चीज़ समझ में आ गई। अब दवाइयाँ लिखी गई है, उसको कब कब कैसे कैसे लेनी है, उसका मेथड क्या रहेगा, उसको रूट क्या रहेगा, ये सारी जानकारी जो है इस पार्ट में होती है। अगर किसी दवाई के साथ में लिखा गया है स्टेट, इसका मतलब होता है इमीडिएटली, उसी वक्त इंजेक्शन को लगाना है। आप हॉस्पिटल विजिट के लिए गए और आपकी तबीयत कुछ ज़्यादा खराब है तो डॉक्टर ने लिख दिया स्टेट, इसका मतलब यह है कि आपका इंजेक्शन लिखा है जो आपको अभी लगाना है इमीडिएटली, बिना किसी समय को गवाए। अगर कैप लिखा है तो आप जानते हैं, मोस्ट ऑफ लोग जानते होंगे कि इसका मतलब होता है कैप्सूल। अगर टैब लिखा है इसका मतलब होता है टैबलेट। अगर INJ लिखा है इसका मतलब होता है यह एक इंजेक्शन फॉर्म में दिया जा रहा है। और यदि IM लिख दिया है, यदि आपको मसल्स में दिया जाएगा, यदि मांसपेशियों में कोई इंजेक्शन लगाया जा रहा है तो उसको हम लोग कहते हैं IM, intramuscular injection. यदि IV लिखा है तो इसको बोलते हैं हम इंट्रावीनस इंजेक्शन, यानी कि ये आपकी धमनियों में दिया जाएगा, आपकी शिराओं में दिया जाएगा। तो जो वेन्स में इंजेक्शन दिया जाता है उसको इंट्रावीनस हम लोग कहते हैं। VS का मतलब होता है वाइटल साइंस, जो आपका रेस्पिरेशन रेट है, जो आपके हार्ट की रेट है, जो आपकी पल्स चल रही है, इन सभी को मिलाकर हम एक कॉमन टर्म यूज़ करते हैं, उनको बोलते हैं वाइटल साइंस, जिनसे हमें पता लगता है कि किसी व्यक्ति की तबीयत कैसी है। तो VS को हम वाइटल साइंस से यूज़ करते हैं। MG का मतलब होता है मिलीग्राम। अक्सर दवाइयों के बाद लिखा जाता है ग्राम, मिलीग्राम, 500 mg, इसका मतलब होता है 500 मिलीग्राम। तो आप इन सब टर्म्स को अब आप इस सब्सक्रिप्शन और सिग्नेचर के माध्यम से समझ सकते हैं। और मेरे हिसाब से इसमें से ऐसी कोई भी टर्म नहीं जो अब आपको कठिन लग रही होगी। अब अगला जो पार्ट है वो है कॉमन इन्वेस्टिगेशन। इन सबके साथ साथ में डॉक्टर्स कुछ इन्वेस्टिगेशंस भी आपको लिखते हैं जो अक्सर हमें कंफ्यूज करते हैं, उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। यदि USG लिखा है तो इसका मतलब होता है अल्ट्रासोनोग्राफी। जब भी सोनोग्राफी टेस्ट के लिए डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं तो USG साथ में लिख देते हैं, इसका मतलब सोनोग्राफी से होता है। जब भी डॉक्टर लिखते हैं CXR, इसका मतलब होता है चेस्ट एक्सरे। आपको अपने जो छाती का एक्सरे करवाना होगा और इसके लिए आपको रेकमेंड किया गया है। cbc लिखा है यदि, तो ये एक ब्लड टेस्ट है जिसमें मतलब होता है कंप्लीट ब्लड काउंट।
आप एक ब्लड का पूरा टाइप जिसमें आपका सैंपल लिया जाएगा और आपको अलग अलग तरीके से ब्लड को एनालाइज किया गया, इसको हम कंप्लीट ब्लड काउंट कहते हैं। HB एक बहुत कॉमन टर्म है जिसका मतलब होता है हीमोग्लोबिन टेस्ट के लिए आपको कहा गया है। हो सकता है आपके ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल कम हो। यदि ESR लिखा है तो इसे बोलते हैं हम एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट। हमारे ब्लड में जितने भी जो सेल्स हैं, जो उसकी कणिकाएं हैं, उसके अंदर बैठने की जो कंडीशन है उसको हम एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट कहते हैं। एरिथ्रोसाइट्स हमारे ब्लड सेल्स होती हैं। ये इसको हम बाद में डिटेल में और डिस्कस करेंगे, फिलहाल अभी याद रखिए ESR लिखा है यानी कि एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट। MRI यदि लिखा है तो इसका मतलब होता है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। जी हाँ, MRI एक कॉमन टेस्ट है। यदि आपको बॉडी को मैग्नेटिक वेव्स के थ्रू आपको पता लगाना हो कि आपकी बॉडी में क्या दिक्कत है तो हम उसे MRI के थ्रू करते हैं। CT scan का मतलब होता है कंप्यूटेड टोमोग्राफी स्कैन। ये भी इसी तरह की इमेजिंग होती है और हमें बॉडी टेस्ट जब डॉक्टर लिखते हैं तो अंदर की चीज़ों को एनालाइज करने के लिए हम लोग CT scan का यूज़ करते हैं। ECG, electrocardiogram, अक्सर हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करने के लिए डॉक्टर ECG करते हैं। एक लंबा पर्ची हुआ आपने ज़रूर देखा होगा जब इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम की पर्ची निकाली जाती है। तो ये कुछ खास और इम्पोर्टेंट टेस्ट थे जिसके थ्रू आपका डायग्नोसिस बनाया जाता है। मैंने कोशिश की दोस्तों कि एक डॉक्टर की पर्ची को हम किस तरीके से एनालाइज कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे कंपोनेंट्स हो सकता है जो अभी इस वीडियो में कवर नहीं किए जा सके हैं, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आने वाली सीरीज़ में मैं उन सभी को भी क्लेरिफाई करने की कोशिश करूंगा। मुझे विश्वास है कि आप इस चैनल से जुड़े रहेंगे और इस सीरीज के आने वाले और भी वीडियोस को जरूर देखेंगे। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you.